जी हाँ दोस्तों, लाख रुपए संभालने की बात तब है जब आप हज़ार रुपए को सही ढंग से संभालना सीख जाते हैं। अगर आप हज़ार रुपए या जो रुपए आपके पास में है उसे ही अगर आप सही ढंग से नहीं संभाल पा रहे हैं तो ज़्यादा अमाउंट यानी कि बड़ा अमाउंट आप कैसे संभाल पाएंगे। फॉर एग्जाम्पल, मान लीजिए कि आपने किसी पर्सन को हज़ार रुपये उधार दिए और वो पर्सन आपको हज़ार रुपये रिटर्न नहीं कर पा रहा है और वही पर्सन आपसे अगर दस हज़ार रुपये मांगने आ जाए तो क्या आप उसे दस हज़ार रुपये देंगे? तो लॉजिकली इसका जवाब है नहीं, क्योंकि जो पर्सन ये साबित नहीं कर पा रहा है कि वो हज़ार रुपये रिटर्न कर सकता है उसे दस हज़ार कैसे दे दिया जाए, या फिर जो पर्सन दस हज़ार रुपये को ठीक ढंग से नहीं संभाल पा रहा है उसे लाख रुपये कैसे दे दिया जाए। और एग्जैक्टली हमारे साथ भी यही कुछ होता है कि हमारे पास भी ज़्यादा पैसे इसीलिए नहीं आ पाते हैं क्योंकि हम ऑलरेडी जो कमा रहे होते हैं, भले ही वो हज़ार रुपये में हो, दस हज़ार हो, बीस हज़ार हो, तीस हज़ार हो, जो भी हो, वो अमाउंट ही अगर हम ठीक ढंग से संभाल नहीं रहे हैं, यानी हम जो भी कमा रहे हैं अगर उस पैसे का ठीक ढंग से मनी मैनेजमेंट नहीं कर रहे हैं, हम पैसे को अपने पास नहीं टिका पा रहे हैं, तो फिर ऊपर वाला, जिसे आप गॉड कहें, भगवान कहें, ईश्वर कहें, अल्लाह कहें, जो भी कहें, वो जो देने वाला है वो हमें ज़्यादा क्यों देगा कि हम जो ऑलरेडी वो दे रहा है उसे ही ठीक ढंग से नहीं संभाल पा रहे हैं, उसमें से बचत नहीं कर पा रहे हैं, हम ये साबित नहीं कर पा रहे हैं कि हमें जो मिल रहा है उसे हम ठीक ढंग से संभाल सकते हैं, तो देने वाला हमें ज़्यादा क्यों दे। जैसे हम किसी दूसरे पर्सन को अगर जो हज़ार रुपये हमारा वापस नहीं कर पा रहा है उसे हम दस हज़ार नहीं देंगे तो कैसे ऊपर वाला जो हमें दे रहा है और उसे ठीक ढंग से हम नहीं संभाल पा रहे हैं तो वो और ज़्यादा हमें दे। इस बात को हमें सोचना चाहिए, हमें समझना चाहिए कि एग्जैक्टली जो रीज़न है कि हमारे पास ज़्यादा पैसे नहीं आ पा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं हम इस बात को साबित नहीं कर पा रहे हैं कि हम ज़्यादा पैसों के लायक हैं। और ज़्यादा पैसों के लायक साबित करने के लिए ये ज़रूरी है कि जो पैसे हम कमा रहे हैं, जितने पैसे भी हमारे पास आ रहे हैं, उसे हम ठीक ढंग से, प्रॉपर ढंग से मनी मैनेजमेंट के रूल्स को फॉलो करते हुए उसे मैनेज करें, बचत करें, इन्वेस्ट करें और हम लॉन्ग टर्म के बारे में सोचें, पैसों को अपने पास टिकाना सीखें। दोस्तों, सारा खेल माइंडसेट का है, सारा खेल अपने हैबिट का है, हमारे डिसिप्लिन का है। अगर हम हज़ार रुपए को सही ढंग से मैनेज करना नहीं सीख पा रहे हैं तो इस बात के बहुत ही कम चांसेस हैं कि हम लाख रुपए आने के बाद से हम उसे ठीक ढंग से संभाल पाएंगे। इसीलिए मैंने शुरुआत में आपसे कहा कि लाख रुपए तो दूर की बात है, पहले हज़ार रुपए को हमें ठीक ढंग से मैनेज करना सीखना होगा। यानी जब हम हज़ार रुपए, दस हज़ार रुपए को ठीक ढंग से मैनेज करना शुरू कर देंगे तभी हम ये साबित कर पाएंगे कि हम ज़्यादा के लायक हैं और ज़्यादा पैसे हम संभाल सकते हैं। और तभी हो सकता है कि देने वाला हमें ज़्यादा पैसे दे, हमारी इनकम ज़्यादा हो, तभी हम जब डिजर्विंग बनेंगे, साबित करेंगे कि हाँ हम ज़्यादा पैसे संभालने का दम रखते हैं, क्योंकि ऑलरेडी जो हमारे पास है उसे हम ठीक ढंग से संभाल पा रहे हैं। तो दोस्तों, I hope कि आप जो मैसेज है इस वीडियो का ज़रूर समझ पा रहे होंगे कि आज आपके पास जो भी पैसे आ रहे हैं वो कम है ज़्यादा है मैटर नहीं करता।
अगर आप उसका हिसाब किताब नहीं रख रहे हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल कि आप उसको रिकॉर्ड नहीं कर रहे हैं कि आपके पास क्या इनकम हो रही है, क्या एक्सपेंसेस हो रही है, यानी कि जो मनी मैनेजमेंट का जो फर्स्ट रूल है उसे अगर आप अप्लाई नहीं कर रहे हैं, पैसों का हिसाब किताब नहीं रख रहे हैं, अपनी आमदनी अपने खर्च का हिसाब किताब नहीं रख रहे हैं, तो आप ही बताइए कि आप पे कैसे भरोसा किया जा सकता है कि जब आप हजार रुपए का हिसाब ठीक ढंग से नहीं संभाल पा रहे हैं, हजार रुपए को आप नहीं लिख पा रहे हैं, तो जब लाखों रुपए का इनकम आएगा, लाखों रुपए खर्च होंगे, तो उसका हिसाब किताब कैसे रखेंगे। जी हाँ दोस्तों, हमें इस बात को अच्छे से समझना होगा कि जो हम चाहते हैं जिंदगी में वो हमें नहीं मिलता। हम चाहते हैं ज्यादा पैसा, ज्यादा इनकम, लेकिन चाहने भर से हमें ज्यादा पैसा, ज्यादा इनकम नहीं मिलने वाला है। इनकम हमारी तभी बढ़ने वाली है, ज्यादा पैसा हमें तभी मिलने वाला है जब हम इस बात को साबित कर दें, खुद से साबित कर दें और ऊपर वाले के साथ सामने साबित कर दें कि हाँ, हम ज़्यादा पैसों के लायक हैं, जो पैसा हमें मिल रहा है उसे हम ठीक ढंग से संभाल रहे हैं, हम अपनी एबिलिटीज, अपनी स्किल्स के थ्रू ये साबित कर रहे हैं कि हम ज़्यादा पैसों के लायक हैं, तभी हमारे पास ज़्यादा पैसे आने लगेंगे और तभी हम ज़्यादा पैसों को ठीक ढंग से संभाल भी पाएंगे। तो दोस्तों, अगर मैं अपनी बात को समराइज करूं तो इस वीडियो का सिंपल लेसन ये है कि सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि पैसे चाहे सौ रुपए हो, पांच सौ रुपए हो, हजार रुपए हो, पांच हजार रुपए हो, दस हजार रुपए हो, या फिर जो भी पैसा है, उस पैसे को आपको कम नहीं समझना है। आपको उसे इस तरह से समझना है कि इस पैसे को मुझे जो भी मुझे मिल रहा है उसका शुक्रगुजार करते हुए आपको उस पैसे को ठीक ढंग से संभालने के बारे में अपने आप को साबित करना है कि हाँ, आपके पास जो पैसे आ रहे हैं आप उसे ठीक ढंग से संभाल सकते हैं। आप पैसों का हिसाब किताब रखते हैं, आप मनी मैनेजमेंट करते हैं, आप प्रॉपर सेविंग करते हैं, प्रॉपर इन्वेस्टमेंट करते हैं, भले ही वो सौ रुपये का इन्वेस्टमेंट क्यों ना हो, भले ही सौ रुपये की सेविंग क्यों ना हो, आप वो रेगुलर करते हैं और अपने ठीक ढंग से अपने सारे खर्चों को भी पूरा करते हैं। अगर आप यह साबित करते हैं तभी आप ज़्यादा के काबिल बनेंगे और तभी आपके पास जो ज़्यादा पैसा है वो आएंगे और जो ज़्यादा पैसे आएंगे उसे भी आप अपने पास टिका पाएंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंटली। तो दोस्तों, आई होप कि ये जो वीडियो है लेसन आपको जरूर पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। अंत में इस वीडियो को देखने के लिए और हमारे साथ जुड़ने के लिए आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।